हेलो एवरीवन, आज का दिन है संडे का और संडे को तो पूरी फैमिली रहती है घर पे, तो सबका बहुत मन करता है कुछ अच्छा अच्छा खाने का। पूरे दिन भर के काम करने के लिए और अच्छा लंच बनाने के लिए थोड़ी तो ताकत चाहिए ना, तो सुबह सुबह आलस बहुत आता है, इसलिए मैंने जल्दी से यहाँ पर चाय बना ली एकदम, जो मेरी और मेरे हस्बैंड की काफ़ी फेवरेट है, लेमन ग्रास वाली। और चलिए अभी सबसे पहले चाय को एंजॉय करते हैं। और चाय पर चर्चा करते समय मुझे पता चला कि भाई आज तो डिमांड है biryaini की, तो मैंने सोचा चलो भाई आज सब्ज़ी भी हस्बैंड सुबह सुबह लेके आए थे, एक लोकल मार्केट है पास में, वहाँ से, वहाँ पे बहुत फ्रेश सब्जियाँ मिल जाती हैं। तो बोले सब्ज़ी तो मैं सब लाया हूँ लेकिन खाऊंगा तो biryaini ही। मैं चली किचन में और देखा भाई थैले में आज क्या क्या आया है सब्ज़ी में। सब्ज़ी को सबसे पहले अच्छे से निकाल के ना सब सब्जियों को धो के सुखा लूँगी और उसको स्टोर कर लूँगी। इससे क्या होता है ना, पूरे हफ्ते भर के लिए रिलैक्स हो जाते हैं। सब्जियाँ सारी अच्छे से आ गई थी तो बस धो के अच्छे से सुखा के इसे स्टोर करके रखेंगे। और ये सब काम तो निपट गया है, तो चलिए अब हम करेंगे biryaini की तैयारी। तो सबसे पहले biryaini राइस बनाने के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं अच्छे लंबे वाले राइस, तभी तो देख के मज़ा आएगा ना biryaini खाने में। छोटे राइस से biryaini बनती नहीं है और देखने में भी अच्छी नहीं लगती। तो एकदम लंबे वाले जो आते हैं ना biryaini के अलग से राइस आते हैं, वो आप ले लीजिए। और राइस को अच्छे से दो से तीन बार साफ़ पानी से धो के मैंने यहाँ रख दिया है साइड में। अब हम कर लेते हैं चॉपिंग। अब इसमें काफ़ी सारी सब्जियाँ जाती हैं biryaini में, तो सबसे पहले मैंने जो सब्जियाँ हैं उनको अच्छे से धो लिया था। मैंने कैप्सिकम, कैरेट लिया है, कॉलीफ्लावर लिया है, गोभी और साथ में थोड़े से बीन्स लिए हैं। तो सबको बढ़िया इस अच्छे से काट लेंगे। सब्जियाँ ध्यान रखिएगा थोड़ा बड़ा बड़ा ही काटिएगा, एकदम बारीक नहीं कट करना है। और बहुत सारा लहसुन और अदरक चॉप कर लिया है। प्याज को दो तरीके से कट करना, एक बिल्कुल पतला पतला कट करेंगे जिसे हम बरिस्ता यानी कि जो फ्राइड अनियन होता है ना वो बनाएंगे, और दूसरी हम जो मसाले के लिए यूज़ करेंगे। सब्जियाँ सारी चॉप हो गई, तो यहाँ मैं सबसे पहले ना राइस को बॉईल कर लूँगी। इससे क्या होगा, ठंडा होने के बाद ना राइस एकदम खिला खिला रहेगा। तो सबसे पहले मैंने पानी डाल दिया है और इसमें हम कुछ खड़े मसाले डालेंगे। सबसे पहले मैं इसमें डाल रही हूँ एक तेज़पत्ता, एक बड़ी इलायची, दो तीन छोटी इलायची और लौंग डाल देंगे। दालचीनी का एक छोटा पीस डाल दिया है और एक चम्मच इतना देसी घी। इससे क्या होगा, महक भी बहुत अच्छी आएगी और जो राइस है वो खिले खिले बनेंगे। एक छोटा सा नींबू का स्लाइस भी डाल दिया था। जैसे ही पानी उबलने लगेगा इसमें हम जो धोए हुए राइस रखे थे वो डाल देंगे। राइस को हमें एटी परसेंट तक कुक करना है, कंप्लीट कुक नहीं करना है। और जब तक यहाँ पे राइस पकेंगे तब तक हम बाकी तड़के की तैयारी कर लेंगे। एक कढ़ाई में मैंने डाला है दो तीन चम्मच जितना तेल। इसमें हम डालेंगे पतले कटे हुए प्याज जिसे हम बरिस्ता बनाएंगे। ये देखिए स्लो फ्लेम पर आप इसे फ्राई करें तो देखिए बहुत अच्छे से फ्राई हो जाएंगे। यहाँ मैंने प्याज को फ्राई करके साइड में रख लिया है। उसी तेल में मैंने डाला है थोड़ा सा प्याज, अदरक, लहसुन, जीरा और बाकी सब्जियाँ जो हमारी थी ना चॉपिंग वो सब डाल देंगे। पर ध्यान रखिएगा बिल्कुल कैप्सिकम मत डालिएगा इस स्टेज पे, क्योंकि कैप्सिकम क्या है ना बहुत जल्दी पक जाती है और एकदम उसका स्वाद जो है वो अच्छा नहीं आता। तो पहले आप जो बड़ी सब्जियां हैं जिन्हें पकने में थोड़ा टाइम लगेगा उन्हें डाल के नमक डाल दें और फिर अच्छे से मिक्स कर लें और इसको हम फिफ्टी परसेंट तक कुक कर लेंगे और फिर उसके बाद हम इसमें कैप्सिकम ऐड करेंगे।
सब्जियों को ढक के अच्छे से पका लेंगे। तब तक यहाँ पे राइस जो था वो भी कुक हो गया है, तो यहाँ मैं छलनी में निकाल लूँगी, जिससे एक्स्ट्रा पानी जो है पूरा निकल जाएगा और थोड़ा सा इस तरह से फैला देंगे, जिससे जल्दी से ठंडा भी हो जाएगा। और गर्मी में कितनी बुरी हालत है ये भी आप देख ही पा रहे हैं। सब्जियाँ पक गई तो उसमें मैंने डाला हल्दी और हाँ मैं कैप्सिकम ना भूल जाऊँ, उससे सबसे पहले मैंने कैप्सिकम डाल दिया इसके अंदर। और अब इसमें हम बाकी मसाले डालेंगे तो मैंने लाल मिर्च डाली, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा डालें। धनिया पाउडर डाला है दो चम्मच जितना। और अच्छे से सभी मसालों के साथ कैप्सिकम को बाकी सब्जियों को मिक्स कर लेंगे और इसको हम ढक के पकाएंगे अब अच्छे से कुक होने तक। और यहाँ मैं धनिया और पुदीने को भी बारीक कट कर लूँगी धोके। सब्जियाँ पक गई हैं, अब इसमें हम डालेंगे टमाटर, दही आधा कटोरी जितना, और अब डालेंगे बिरयानी मसाला। तो यहाँ मैं दो चम्मच जितना डाल रही हूँ, आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं। और इसमें हम डालेंगे पुदीना जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, फ्राइड किए हुए थोड़े से अनियन भी इसके अंदर हम डालेंगे। और अब इस मसाले को ना अच्छे से मिक्स करेंगे और दो से तीन मिनट इसको हम और पकने देंगे। बहुत से लोग ना पहले सब्ज़ी को अच्छे से मैरिनेट कर लेते हैं फिर उसे कुक करते हैं, लेकिन मैं इस तरह से बनाना प्रेफर करती हूँ। आप ट्राई करिएगा, ये बहुत अमेजिंग टेस्ट करती है। और यहाँ मैं थोड़े से पनीर को भी ना शैलो फ्राई कर रही हूँ। एक बार हस्बैंड के ऑफिस में ना मंचूरियन biryaini आई थी, तब से उनको वो टेस्ट में ना बहुत पसंद आई है और मुझे तो वो टेस्ट करने अभी तक नहीं मिली। आपने ऐसे कुछ वियर्ड biryaini कॉम्बिनेशन ट्राई करी है तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मसाला अच्छे से पक गया है तो यहाँ मैंने डाल दिए हैं ये पनीर के क्यूब्स और इसके साथ बहुत सारा हरा धनिया और जो मसाला है ना biryaini का वो बन के तैयार हो गया है। अच्छे से एक बार और मिक्स कर देंगे। और ये देखिए ज़बरदस्त हमारा biryaini का मसाला बनके तैयार है। जो सब्जियाँ हैं ना वो एकदम खड़ी खड़ी हैं, आप देख सकते हैं बिल्कुल भी मशी नहीं हुई। तो इस तरह की biryaini में जो सब्जियाँ दिखती हैं ना तो बहुत अच्छी लगती हैं। तो यहाँ मैंने एक तवा लिया है गैस के ऊपर और इसके साथ मैंने रखा है क्ले पॉट। इसमें हम डालेंगे देसी घी और अब इसमें हम ऐड करेंगे मसाला वेजिटेबल का जो हमने बनाया था। अच्छे से मसाले को इस तरह से फैला देंगे और अब इसके ऊपर हम डालेंगे राइस। इसे भी अच्छे से फैला देंगे हाथ से इस तरह से। और इसके ऊपर हम डालेंगे भिगोया हुआ केसर जिसे मैंने गर्म दूध में डाल दिया था पाँच मिनट के लिए। फिर डालेंगे धनिया पत्ती बारीक कटी हुई और इसके साथ डालेंगे जो फ्राई किए हुए अनियन थे उसको। और इसी प्रोसेस को एक और बार हम रिपीट करेंगे। तो मैं इस तरह से biryaini बनाना पसंद करती हूँ, मतलब दो लेयर में बनाती हूँ, जिससे ना स्वाद बराबर पूरे राइस में आ जाता है और बहुत ही अच्छा कलर और टेक्सचर आता है। तो वापस से मैंने इसमें सब्ज़ी डाल दी है और अगेन इसको हम पहले अच्छे से फैला लेंगे और इस पर हम डालेंगे बाकी बचा हुआ सारा राइस। तो ये जो हांडी है ना ये पूरी फुल भर गई है और जब खोलते हैं ना तो ये देखने में काफ़ी अच्छी लगती है। और बस यहाँ पर डालेंगे बाकी बचा हुआ केसर, फ्राइड किए हुए अनियन और इसके साथ डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। और फ्रेशली यहाँ पे मैंने अपने किचन गार्डन से लिया है पुदीना, उसको डाल देंगे। और यहाँ मैं साइड में आटा लगा रही हूँ जिससे हम अच्छे से क्ले पॉट को ना बंद कर पाएंगे और उसकी जितना भी अरोमा है वो बाहर नहीं आएगा। इस प्रोसेस को ही बोलते हैं दम लगाना। और लास्ट में हम डालेंगे अच्छे से देसी घी दो चम्मच जितना और क्ले पॉट को हम कर देंगे बंद, अच्छे से सील कर देंगे ध्यान से और स्लो फ्लेम पर से हम पंद्रह मिनट तक दम लगने देंगे।
जब तक biryaini में लग रहे दम, तब तक जल्दी से एक झटपट वाला रायता बना लेते हैं, जो मेरी फैमिली को बहुत पसंद है biryaini के साथ। यहाँ मैंने दही लिया है, दही में बहुत थोड़ा सा पानी डाल के अच्छे से पहले विस्क कर लेंगे, बहुत पतला नहीं करना है, ध्यान रखिएगा। इसमें भुना हुआ जीरा डालेंगे, सादा नमक, काला नमक, लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और फिर इसके अंदर हम डालेंगे ग्रेट किया हुआ खीरा। खीरे का रायता बनाएंगे जो कि बहुत ज़्यादा अमेजिंग लगता है biryaini के साथ। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ प्याज भी डालेंगे, हरी मिर्च, हरा धनिया और लीजिए बहुत टेस्टी सा ये हमारा रायता बनके तैयार है। और ये ना लच्छा पराठा के साथ भी बहुत टेस्टी लगता है। तो यहाँ biryaini का जो दम लग गया है, चलिए इसे ओपन कर लेते हैं। तो इस समय जब biryaini को आप देखते हैं ना तो एक अलग ही सेटिस्फैक्शन मिलता है और जो biryaini बनाने की मेहनत थी वो पूरी वसूल हो जाती है जब biryaini से बढ़िया सी खुशबू आती है। तो ये देखिए बढ़िया सी हमारी दम biryaini तैयार है यहाँ पर और बिल्कुल खिले खिले चावल के साथ ना एकदम परफेक्ट बनी है। तो फिर देर किस बात की, जल्दी से उसको ना सर्व कर लेते हैं। तो आप इस biryaini को ज़रूर ट्राई करिएगा, ये टेस्ट में ना बहुत अमेजिंग लगती है, आपको फील ही नहीं होगा कि आपने घर में बनाया है या बाहर से मंगाया है। तो मैं तो चलिए इसे गर्मा गर्म एंजॉय करने फैमिली के साथ, आप भी बनाइए, खाइए, खिलाइए। और भी ऐसी मज़ेदार रेसिपी के लिए जल्दी से सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, share करिए और आप मुझे फेसबुक और Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं। मिलूंगी बहुत जल्द एक नई रेसिपी के साथ। Till then bye bye.